गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। सभी को Happy new year. आज इस वीडियो में हम करेंगे जो कल अपना टेस्ट आयोजित किया गया था 31 दिसंबर 2023 का, और टेस्ट नंबर यह था 22, 22 नंबर टेस्ट जो आपने दिया है 31 दिसंबर 2023, उसके सॉल्यूशन को हम करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम स्टार्टिंग इस जो सॉल्यूशन है प्रश्न नंबर 1 में जो दिए हुए हैं क्वेश्चन नंबर 10 तक, उनका सॉल्यूशन करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर से आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस पेपर के सॉल्यूशन को। पहला प्रश्न अपने को दिया हुआ है, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का जो एसआई मात्रक है सभी को पता है कि विद्युत आवेश का जो एसआई मात्रक होता है कूलाम होता है। तो फर्स्ट का फर्स्ट आंसर जो होगा कूलाम, कूलाम भी लिखना है और सी लिखना चाहो ब्रैकेट में तो लिख सकते हो। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है, सेकंड क्वेश्चन, धारा आई का मात्रक यानी विद्युत धारा का मात्रक आपने लिखना था। सेकंड जो प्रश्न है उसका सॉल्यूशन आपने ये पूरा लिखना है कि पहले का पहला किया है, पहले का दूसरा किया है, इस तरह से लिखोगे। तो विद्युत धारा का जो मात्रक होगा एम्पियर, एम्पियर ए से लिखा जाता है, धारा को आई से लिखा जाता है, आवेश को क्यू से लिखते हैं, कूलाम को सी से लिखते हैं। तीसरा प्रश्न, विभवांतर का एसआई मात्रक, विभवांतर का एसआई मात्रक फर्स्ट का तीसरा, तो विभव हो या विभवांतर हो उसका एसआई मात्रक होता है वोल्ट, वी से लिखा जाता है। किसे लिखा जाएगा? वोल्ट, वी से। Next question, question number 4, first का 4, what is the dust of snow, what is the dust of snow. अगर डस्ट ऑफ स्नो याद है, और देखो मैंने ये फर्स्ट पर्सन में दिया तो छोटे पर्सन ही है इसमें, बड़ा नहीं है ये प्रश्न, एक या दो लाइनों में करना था आपको। तो what is the dust of snow, dust of snow is a collection of tiniest particle of snow. ये प्रश्न आपको करवाया हुआ था। फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर 4, इसका जो आंसर है आप क्या करोगे कि डस्ट ऑफ स्नो क्या है, पहले का आपको आंसर में वहाँ लिख के आना ये चीज़ भी आंसर किसका है, फर्स्ट का फोर्थ है, तो ये लिखना था dust of snow, dust of snow is a collection या collection कलेक्शन किसका collection? Collection of tiniest, tiniest particle, tiniest particle of snow. Snow के जो टाइनिस्ट छोटे पार्टिकल्स थे वही है डस्ट ऑफ स्नो। फर्स्ट का फोर्थ हो गया। फर्स्ट का फिफ्थ क्या है? What is the experience of poet about this world? भी इस वर्ल्ड द ये बताना था, what is the experience of poet about this world. ये जो संसार है इसके बारे में पोइट का एक्सपीरियंस क्या था। तो पोइट का जो एक्सपीरियंस ये उस लेसन से है, सेकंड लेसन जो आपका फायर एंड आइस है उससे। इसका आंसर क्या होना था कि poet has experience that the desires, जो डिजायर्स होती है will be, will be the cause of the evil and destruction of the world. ये आपको करवाया हुआ था। और जिसे अपने फायर, अ, आइस बोलते हैं, जिसको हेट बोल सकते हैं, hate develops enmity among humans. किस तरह से आंसर करके आओगे? आंसर देखो, आपको लिखना था कि पोइट, इसका प्रश्न ये पूरा याद कर लेना अच्छे से। पोइट हैज एक्सपीरियंस्ड, पोइट को एक्सपीरियंस है तभी उसने पूरी पोइम लिखी है। क्या एक्सपीरियंस है? दैट की द डिजायर्स, जो इच्छाएँ हैं आपकी, डिजायर्स है, will be, will be the cause of, यानी ये इच्छाएँ हैं वो कोज बनेंगी, कारण बनेंगी किसका? Will, cause of evil, evil मतलब बुराइयों का कारण बनेगी, एंड और किसका कारण बनेगी? डिस्ट्रैक्शन। डिस्ट्रैक्शन होता है एक तरीके से बर्बादी, तबाही का कारण बनेगी संसार की। किसकी बर्बादी? Of this world, this world, इस, अ, संसार की बर्बादी का जो कारण है, डिस्ट्रैक्शन का जो कारण है, और इविल का कारण क्या बनेगी? डिजायर्स बनेगी। डिजायर्स मतलब इच्छाएँ, फायर्स, ठीक है, आपके पोइम में दिया हुआ फायर। अ, ये कवि को नॉलेज है क्योंकि वो खुद इस चीज़ को टच कर चुका है, ये पोइम में अपने राइम के अंदर लिखा हुआ था। इसके अलावा जो हेट है, हेट मतलब यहाँ पर आइस को बोल सकते हो, जलन, नफरत जो है, हेट, हेट डेवलप, डेवलप्स, क्या डेवलप्स कर रही है? हेट इनमिटी, दुश्मनी को एनिमी बोलते हैं ना, एनिमी दुश्मन, इनमिटी अमंग ह्यूमंस यानी मनुष्यों के बीच, ह्यूमंस के बीच क्या करे, एक तरीके से दुश्मनी को जो पैदा कर रही है वो कौन पैदा कर रही है? ए, आपकी एक तरीके से ये जो हेट है वह पैदा कर रही है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था फिफ्थ, सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, question number sixth, question number six दिया हुआ है, फर्स्ट का सिक्स्थ, फ्रांस की क्रांति कब हुई? फ्रांस की क्रांति, अब आपको ये लेसन याद करने को बोला था तो अच्छे से अगर याद है तो आप आंसर दे पाए थे। फर्स्ट का सिक्स्थ जो है फ्रांस की क्रांति के बारे में था। फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में, सेवनटीन एटी नाइन की ईस्वी के अंदर हुई थी फ्रांस की क्रांति।
Next question, question number first का सेवन्थ, ज्यूसेपे मैसनी जो है, ज्यूसेपे, ज्यूसेपे मैसनी कहाँ का क्रांतिकारी था? अब देखो अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे, ये आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न में आएगा कहाँ का क्रांतिकारी था। तो इसका जो आंसर आएगा फर्स्ट का सेवन्थ है नहीं, तो फर्स्ट का सेवन्थ जो है ये क्रांतिकारी था ज्यूसेपे मैसनी, इटली का, इटली का क्रांतिकारी। पूरी लाइन लिख के आओगे आप तो, ज्यूसेपे मैसनी इटली का क्रांतिकारी था, इटली को अंडरलाइन करके आओगे, इसको भी पूरा लिख के आओगे। ये जो सेवनटीन एटी नाइन था ना, जो प्रश्न पूछा था कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, तो लिख के आओगे फ्रांस की क्रांति सेवनटीन एटी नाइन में हुई थी, जहाँ पर ये सेवनटीन एटी नाइन लिखोगे वहाँ अंडरलाइन कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपना है नेक्स्ट, इस सेवन्थ हो गया, एट्थ, एट्थ क्या है देखो, फर्स्ट का है एट्थ, उद्धव के व्यवहार की तुलना किससे की गई है? उद्धव के व्यवहार की, हिंदी पढ़ी है तो आएगा, उद्धव के व्यवहार की तुलना याद करो। गोपियों ने उद्धव के बारे में कहा था जल में रहने वाले कमल के पत्तों से और जल में पड़ी तेल की गगरी से भी। आपके अंदर मतलब जैसे जो तेल की गगरी होती है ना, ऑयल लगा के और मटके को अगर पानी में डाल दें तो उसके ऊपर पानी नहीं चिपकेगा। तो वैसे ही बताया कि आप कृष्ण जी के साथ, कृष्ण जी के साथ भी रहते हो और फिर भी आपने उनका जो प्रेम है उसको महसूस नहीं किया है। तो गोपियों ने कहा था किसको, अपने उद्धव को कहा था। तो उनकी तुलना की है जल, जल में रहने वाले, जल में रहने वाले कमल, कमल के पत्तों से, कमल के पत्तों से तुलना की एक तो, और किससे तुलना की है, और, और जल में, और जल में पड़ी, जल में पड़ी तेल की गगरी, गगरी से तुलना की। आप कंप्लीट करोगे, कंप्लीट, मैंने तो शॉर्ट में लिख दिया, आप कंप्लीट लिखोगे कि गोपियों ने उद्धव की तुलना, तुलना जल में रहने वाले कमल के पत्तों से और जल में पड़ी तेल की गगरी से की है। और क्यों की है आपको बता देते हैं कि जिस प्रकार जल में पड़ी तेल की गगरी होती है ना, उस पर पानी की बूंद नहीं चिपकती, तो ऐसे ही आप कृष्ण जी के साथ रहकर भी आप उनके बारे में नहीं समझ पा रहे हो। चलिए, ये एक तरीके से कटाक्ष किया था गोपियों ने उद्धव पर। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, मुनि हरि अरहु सूझ कथन किसने कहा? मुनि हरि अरहु सूझ, सूझ कथन किसने कहा? तो ये जब वो अपने नेक्स्ट पर्सन लेसन करते हैं दूसरे नंबर वाला, तो उसमें दिया हुआ था, जहाँ पर लक्ष्मण, राम, विश्वामित्र और परशुराम आपस में संवाद कर रहे थे, उस वक्त ये आता है। तो ये जो स्टेटमेंट थी, ये विश्वामित्र की थी। उस लेसन को अपने और डिटेल से पढ़ेंगे और आपने पढ़ा हुआ तो उसका आंसर आपने कर दिया होगा, विश्वामित्र। तो सही आंसर है विश्वामित्र। आप पूरी लाइन लिख के आओगे, विश्वामित्र। आप लाइन क्या लिख के आओगे? आप लाइन ये लिखोगे, मुनि हरि हरहु सूझ कथन विश्वामित्र का है। तो आपने यहाँ लिख, मैंने तो शॉर्टकट लिख दिया Vishwamitra. Next question number ten, question number ten देखिए। टेन के अंदर दो पार्ट हैं, फर्स्ट और सेकंड, मैथ का है दोनों। देखो क्या दिया हुआ टेन में, समरूप त्रिभुजों में संगत भुजाएं भाई समानुपाती होती है। संगत भुजाएं क्या होती है? समानुपाती। यहाँ पर आएगा समानुपाती, समानुपाती, ठीक है भी, अनुपात सेम होता है। और संगत कोण बराबर होते हैं, बराबर। आप ऊपर वाले में बराबर मत कर देना। समरूप त्रिभुजों में संगत भुजाएं कहते हैं बराबर होती है, ऐसा नहीं होता हमेशा, कभी कभार हो जाए अलग बात है, पर समानुपाती होती है। सर्वांगसम में संगत भुजाएं बराबर होती है और संगत कोण बराबर। तो यहाँ क्या लिखोगे? समरूप त्रिभुजों में संगत भुजाएं क्या होती है? समानुपाती। तो इसमें पहले में आ जाएगा समानुपाती, विसंगत भुजाएं जो है ना वो समानुपाती होती है, समानुपाती, समानुपाती। अगर बराबर कोई बच्चा लिख रहा है तो गलत कर रहा है, समानुपाती, इसमें बड़ी की मात्रा आएगी, समानुपाती, समानुपाती। और दूसरा जो है, और जो संगत कोण है वो बराबर होते हैं, बराबर। तो दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा, समानुपाती यूज करोगे आप, बराबर यूज मत कर लेना भुजाओं के, संगत भुजाओं के लिए। तो ये जो प्रश्न थे ये थे आपके अपने जो कल टेस्ट आयोजित हुआ इकतीस दिसंबर 2023 का टेस्ट नंबर 22, उसके पहले प्रश्न के सॉल्यूशन, पहले के 10 प्रश्नों के सॉल्यूशन आपको बता दिए हैं, दोनों 10 के आंसर बता दिए हैं। आप इस वीडियो को अच्छे से करें, तब तक आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिलेगी। अगली वीडियो में आगे के अपने जो प्रश्न है ना, दूसरा प्रश्न, उसके 10 प्रश्नों को अपने लेके आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, और वीडियो अच्छी लगी तो आगे शेयर भी कीजिए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। एक बार आपको फिर से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।